बीजेपी ने प्रिंस पासवान को साफ कहा है कि आप किसी तरह से chirag paswan को जाकर कन्विंस कीजिए, मनाइए, समझाइए, जिस भी तरह से हो, चिराग के सिंबल पर ही प्रिंस पासवान को Samastipur लड़ना पड़ेगा। महबूब अली कैसर का टिकट जो है वो कट रहा है खगड़िया से, कितना भी वो पैरवी कर ले chirag paswan से, धोखा उन्होंने दिया chirag paswan को और अब उनको टिकट नहीं मिलेगा। और ऐसा ही स्थिति, यही गुणागणित वैशाली लोकसभा का भी होगा, वैशाली लोकसभा का भी यही गुणागणित होगा। आप पिछले दस दिन के अंदर में वीणा देवी तीन बार जाके मिली chirag paswan से। Hajipur से chirag paswan ही लड़ेंगे, सिर्फ और सिर्फ chirag paswan ही लड़ेंगे, दूसरा कोई नेता वहां पे नहीं होगा, ना बीजेपी का ना लोजपा का, एनडीए गठबंधन से जो वहां से लड़ेगा। Jahanabad सीट अगर लोजपा को गया और लोजपा को जाएगा तो वहां से डॉक्टर अरुण कुमार ही प्रत्याशी बनेंगे। संजय पासवान ही Jamui देख रहे हैं, Jamui के संगठन को देख रहे हैं और Jamui में लगातार वो काम कर रहे हैं और उनका इच्छा है भी कि वो लड़े चुनाव वहां से। या तो chirag paswan के जो जीजा हैं अरुण भारती, वो Jamui लोकसभा से चुनाव लड़ जाए, या फिर उनको राज्यसभा chirag paswan नॉमिनेट करा के भिजवा दें। अब धोखा देकर ही पारस खेमा में चले गए थे और जब चिराग सबसे मुसीबत में थे उस समय आप चले गए पारस जी के साथ। अब मिलने का क्या मतलब है, क्योंकि अब chirag paswan का पलड़ा भारी है। chirag paswan वैसे किसी भी सांसद नेता को अपनी पार्टी में तवज्जो नहीं देंगे जिन्होंने पार्टी टूटने पर पशुपति कुमार पारस का दामन थामा था। महबूब अली कैसर उसमें टारगेट नंबर वन या टू है। मुनारुद्दीन हसन बेगूसराय के पूर्व सांसद, वो भी chirag paswan के संपर्क में हैं, वो भी chirag paswan से सटे हुए हैं टिकट के लिए कि खगड़िया से वहां से उनको लड़वाया जाए। ये वही वीणा देवी हैं जिनके फ्लैट पर ललन सिंह और पशुपति कुमार पारस की बैठक होती है और चिराग की पार्टी को।
chirag paswan nda में शामिल हो गए हैं। बीजेपी ने उनके शर्तों को मान लिया है। छह सीटों उनको मिलने जा रही हैं लोकसभा चुनाव में। अब चर्चा इस बात की है कि उन छः छः जो सीट उनको मिला है उन सीटों पर कैंडिडेट कौन होगा, इसकी चर्चाएं काफ़ी दिन से चल रही थी। लगातार ये सवाल उठ रहे थे कि छः सीटों पर किस किस लोगों को उठाएंगे, उनके पास तो चेहरा ही नहीं है। इसी विषय पर चर्चा करेंगे। हमारे साथ हमारे सहयोगी हैं उदीप तारन। उदीप जी, क्या लग रहा है chirag paswan को जो छः सीटें मिलेंगी, कौन कहाँ से खड़ा हो रहा है?
पहले तो ये निर्भर करेगा कि कौन-कौन सा छह सीट होगा जो मिलेगा chirag paswan को, लेकिन <clears throat> दो हज़ार उन्नीस लोकसभा चुनाव में जो जो सीट लोजपा को मिला था, उम्मीद है कि वही सीट फिर से रिपीट होगा। Samastipur कह लीजिए, खगड़िया कह लीजिए, Jamui कह लीजिए, Hajipur कहिए, ये जो सीट ट्रेडिशनल मिलता है पार्टी को वही सीट मिलेगा फिर से इस बार chirag paswan को। अब सबसे बड़ा जो उसमें आप कहिए कि पेच जो फंसेगा वो Samastipur सीट को लेकर फंसेगा। हम शुरुआत Hajipur से नहीं Samastipur से कर रहे हैं। Hajipur से खुद चिराग लड़ेंगे, लेकिन पहले चर्चा हम Samastipur से इसलिए कर लें कि वहां पर रामचंद्र पासवान की जो बेटा है, चिराग के चचेरे भाई प्रिंस पासवान अभी सिटिंग एमपी है, सांसद है वहां से।
अब अभी तक का सूत्र छोड़ दीजिए, आप राजनीतिक माहौल खाली देखिए क्या चल रहा है। पारस जी साइड में है, chirag paswan नरेंद्र मोदी से गले मिल रहे हैं। इसका साफ मतलब है कि अब पारस जी की पूछ बीजेपी बंद कर दी। बीजेपी को समझ में आ गया भाई कि सिर्फ लॉयल्टी से काम नहीं चल रहा है, वोट भी ट्रांसफर करवाना पड़ता है। अब ऐसी स्थिति में पारस जी के पार्टी से रहे हैं प्रिंस पासवान, जब पार्टी टूटी अलग हो गई उनकी पार्टी, तो राष्ट्रीय लोक जनता दल बनी, राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी, माफ कीजिएगा। अब स्थिति ऐसी है कि प्रिंस का क्या होगा, तो जो खबरें हैं बीजेपी ने प्रिंस पासवान को साफ कहा है कि आप किसी तरह से chirag paswan को जाकर कन्विंस कीजिए, मनाइए, समझाइए, जिस भी तरह से हो, चिराग के सिंबल पर ही प्रिंस पासवान को Samastipur लड़ना पड़ेगा। इसके लिए प्रिंस जैसे भी हो वैसे chirag paswan को मनाएं, नहीं तो उनका टिकट इस बार कट जाएगा। क्योंकि देखिए अब छह सीट जब लोकसभा का बीजेपी अगर चिराग को दे ही रही है तो उसके बाद अब एक भी सीट वो पारस जी को नहीं देगी। उस स्थिति में बीजेपी नहीं रहेगी कि छह सीट चिराग को देने के बाद कोई एक सिंगल सीट भी पारस जी को दे पाए, क्योंकि जीत जीतन राम मांझी को भी एक सीट देना है, नागमणि का भी चर्चा है कि उनको भी सीट देना है, इसके अलावा उपेंद्र कुशवाहा को दो सीट देना है, तो तीस सीट पर तो बीजेपी खुद लड़ेगी, दस सीट में सब लोग को एडजस्ट करना है। जब छह चिराग को मिली गया तो पारस जी का अब कहाँ नंबर है? तो अब ऐसी स्थिति में स्थिति ऐसी ही है रत्नेश कि प्रिंस पासवान को किसी तरह chirag paswan को कन्विंस करके Samastipur का टिकट लेना होगा और फिर से जो पुराना बंगला छाप था उसी सिंबल पर उनको फिर से चुनाव लड़ना पड़ेगा। नेतृत्व chirag paswan करेंगे। ये हो गया Samastipur सीट का बात। अब Hajipur पर आते हैं तो Hajipur में अब कहीं कोई शंका नहीं है, कहीं कोई if but नहीं है कि Hajipur से chirag paswan ही लड़ेंगे, सिर्फ और सिर्फ chirag paswan ही लड़ेंगे, दूसरा कोई नेता वहां पे नहीं होगा, ना बीजेपी का ना लोजपा का, एनडीए गठबंधन से जो वहां से लड़ेगा। ये एकदम तय आप मानिए कि Hajipur chirag paswan के लिए फिक्स है, chirag paswan वहां से 2024 का चुनाव लड़ने जा रहे हैं। और ऐलान तो पाँच तारीख को ही कर दिए थे, एनडीए की बैठक के बहुत पहले, एनडीए का बैठक अठारह तारीख को हुआ है, लेकिन पाँच जुलाई को ही चिराग ने ऐलान कर दिया था कि Hajipur मेरी माँ जैसी है, हम छोड़ के जा ही नहीं सकते, हम चुनाव लड़ेंगे यहाँ से। इसके अलावा एक और बड़े नेता अभी कुछ ही दिन पहले लोजपा ज्वाइन किए हैं। बड़े नेता हम इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि उनका राजनीतिक तजुर्बा नीतीश कुमार जैसा है। डॉक्टर अरुण कुमार Jahanabad से पूर्व सांसद रहे हैं, एमएलसी रहे हैं, कई पदों पर, संवैधानिक पदों पर रहे हैं और बिहार की राजनीति को खूब अच्छे से समझते हैं। और चिराग के सबसे करीबी नेताओं में से अगर कोई है तो वो डॉक्टर अरुण कुमार है, Jahanabad के पूर्व सांसद और लोजपा रामविलास के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष। अभी जो अठारह तारीख को बैठक हुई दिल्ली में, आपने देखा होगा कि उस पूरे सभा में चिराग के साथ अगर कोई नेता गया था अंदर तो वो राजू तिवारी या हुलास पांडे या कोई और नहीं था, वो डॉक्टर अरुण कुमार थे। अरुण कुमार नेशनल पॉलिटिक्स में भी अच्छी पकड़ रखते हैं, Jahanabad पे उनका पकड़ है। आज भी अगर उनके आप सोशल मीडिया प्रोफाइल को देखिए तो महीना का बीस दिन वो Jahanabad में रहते हैं।
हालांकि उनका गृह क्षेत्र गया है, लेकिन Jahanabad उनका चूंकि संसदीय क्षेत्र रहा है, तो Jahanabad से ये बात निन्यानवे प्रतिशत तय आप मानिए कि Jahanabad सीट अगर लोजपा को गया और लोजपा को जाएगा तो वहां से डॉक्टर अरुण कुमार ही प्रत्याशी बनेंगे। डॉक्टर अरुण कुमार का एक इंटरव्यू हम कल परसों देख रहे थे जिसमें उन्हें सवाल किया गया कि क्या इस बार फिर से आप चुनाव लड़ना चाहिएगा, तो उनका जवाब था कि अभी इतने बूढ़े नहीं हुए हैं या इतने नहीं थक गए हैं कि चुनाव नहीं लड़ सकते हैं, संसदीय का चुनाव लड़ सकते हैं। हालांकि वो लड़वाना चाहते हैं अपने बेटा को, लेकिन अभी इस बार कम चांसेस है कि उनके बेटा को लड़वाया जाएगा, वो खुद ही चुनाव लड़ेंगे 2024 का लोकसभा Jahanabad से डॉक्टर अरुण कुमार। तो तीन सीट का हमने जिक्र कर दिया। Samastipur से प्रिंस पासवान अभी तक तो है, चिराग को मना ले, Hajipur से खुद chirag paswan, और तीसरा सीट जो है Jahanabad, वहां से डॉक्टर अरुण कुमार। अब सबसे बड़ा सवाल है कि जहां से अभी chirag paswan सीटिंग एमपी हैं Jamui, Jamui से कौन लड़ेगा भाई?
Jamui,
Jamui रिजर्व सीट है और Jamui तय है कि वो जाएगा chirag paswan को ही, चिराग छोड़ेंगे नहीं। दस साल का वहां पर उनका काम है अपना, जिसको वो गिनवा सकते हैं जाकर वहां पर। देखिए Jamui सीट इसलिए भी बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि एक नेता है उनकी पार्टी में, chirag paswan की पार्टी में, संजय पासवान। संजय पासवान, आप समझिए कि पिछले दो ढाई सालों से Jamui लोकसभा का एक एक पंचायत का सारा हिसाब किताब संजय पासवान ही रख रहे हैं।
जी जी जी,
वहां पे अगर किसी लोग, किसी मतलब वहां के निवासी को, वहां के स्थानीय निवासी को अगर कुछ समस्या भी होता है और वो पटना आता है chirag paswan से मिलने, तो चिराग सीधा रेफर करते हैं कि संजय जी से बात कीजिए। मतलब संजय पासवान ही Jamui देख रहे हैं, Jamui के संगठन को देख रहे हैं और Jamui में लगातार वो काम कर रहे हैं और उनका इच्छा है भी कि वो लड़े चुनाव वहां से। संजय पासवान चाहते भी हैं वहां से चुनाव लड़ना। तो एक तो नाम संजय पासवान का हो गया जो समूह, जो Jamui से चुनाव लड़ सकते हैं, उनके नाम को काटा नहीं जा सकता है और चिराग भी उनको फेवर करते हैं। दूसरा ना अगर आप बात कीजिए तो chirag paswan की बहन है निशा पासवान, हालांकि अब वो निशा भारती हैं चूंकि उनके जो हस्बैंड हैं वो अरुण भारती, दिल्ली रहते हैं ये लोग, रीना पासवान के साथ, जो chirag paswan की माँ है, उसी आवास पे ये लोग रहते हैं। तो जो पार्टी के सूत्र, पार्टी से अंदर जो नेता है वो ये बात बार बार कह रहे हैं, दोहरा रहे हैं कि उनको राजनीति में एंट्री chirag paswan कैसे भी कराएंगे। दो तरीका हो सकता है, पहला, या तो chirag paswan के जो जीजा हैं अरुण भारती वो Jamui लोकसभा से चुनाव लड़ जाएं, या फिर उनको राज्यसभा chirag paswan नॉमिनेट करा के भिजवा दें। लेकिन राजनीति में वो अगले एक दो सालों के अंदर दिखेंगे आपको। अरुण भारती रामविलास पासवान के दामाद, chirag paswan के जीजा, रीना पासवान के दामाद, वो राजनीति में आएंगे, चाहे राज्यसभा के मार्फत आए या फिर Jamui लोकसभा से लड़ सकते हैं, लड़ सकते हैं। लेकिन ज्यादा नाम संजय पासवान का है, लेकिन चिराग कुछ भी कर सकते हैं। चिराग का डिसीजन जो है वो अचानक ही होता है, तो वो अंत समय पर तय होगा, लेकिन राजनीति में उनको एंट्री कराना है अरुण भारती को, ये तय है। निशा पासवान के जो हस्बैंड है।
अब इनके अलावा बात हम कर लेते हैं खगड़िया। देखिए खगड़िया बहुत महत्वपूर्ण सीट है।
खगड़िया।
खगड़िया पैतृक स्थान है रामविलास पासवान का, मतलब इनका गांव उसी खगड़िया लोकसभा में ही पड़ता है। अब खगड़िया का बात कीजिए तो खगड़िया से भी सिटिंग एमपी कौन है? महबूब अली कैसर सिटिंग एमपी हैं।
कैसा?
और पिछले तीन चार महीनों के अंदर में अगर आप देखिए तो महबूब अली कैसर अपने बेटे जो विधायक से विधायक हैं मोहम्मद सलाउद्दीन, उनके साथ कम से कम चार बार औपचारिक तरीके से जाके chirag paswan से मिल चुके हैं। मिलने का क्या मतलब है? जब आप धोखा देकर ही पारस खेमा में चले गए थे और जब चिराग सबसे मुसीबत में थे उस समय आप चले गए पारस जी के साथ, अब मिलने का क्या मतलब है? क्योंकि अब chirag paswan का पलड़ा भारी है और महबूब अली कैसर कभी नहीं चाहेंगे कि खगड़िया सीट उनका छूटे। लेकिन एक बात स्पष्ट तौर से हम बता दे रहे हैं, chirag paswan वैसे किसी भी सांसद नेता को अपनी पार्टी में तवज्जो नहीं देंगे जिन्होंने पार्टी टूटने पर पशुपति कुमार पारस का दामन थामा था। महबूब अली कैसर उसमें टारगेट नंबर वन या टू है। महबूब अली कैसर को कभी chirag paswan खगड़िया से इस बार चुनाव नहीं लड़ने देंगे, आप ये बात मानकर चलिए। अब नाम वहां से कौन सा चल रहा है खगड़िया से? तो खगड़िया से कई प्रत्याशी हैं, लेकिन मुनारुद्दीन हसन बेगूसराय के पूर्व सांसद, वो भी chirag paswan के संपर्क में हैं, वो भी chirag paswan से सटे हुए हैं टिकट के लिए कि खगड़िया से वहां से उनको लड़वाया जाए। तो एक संभावना ये भी है। इसके अलावा जो जीजा है chirag paswan के, वो हो सकता है कि खगड़िया भी लड़ जाए, क्योंकि खगड़िया सीट पर बहुत अच्छी पकड़ है chirag paswan के।
एक सवाल, एक सवाल ये है कि जो रामविलास पासवान थे, उनकी पहली पत्नी जो अभी पैतृक घर में रह रही हैं, उनकी भी चर्चा चली थी कि वो भी खगड़िया से लड़ सकती हैं।
नहीं, वो लोग अब नहीं लड़ेंगे। एक तो उम्र भी एक कारण है और दूसरा उनका कोई राजनीतिक बैकग्राउंड उस तरह का रहा नहीं है और उनका चांस, नाम चला है, उनका चर्चा हुआ है, लेकिन निजी तौर पर मुझे नहीं लगता है या फिर chirag paswan ऐसा नहीं करेंगे, वो दोनों लोग को नहीं लड़वाएंगे, ना रीना पासवान लड़ेंगी और ना रामविलास पासवान की पहली पत्नी लड़ेंगी। उन लोगों को संसद मतलब चुनाव लड़ाना ही नहीं है, ये स्पष्ट है chirag paswan की तरफ से। तो महबूब अली कैसर का टिकट जो है वो कट रहा है खगड़िया से। कितना भी वो पैरवी कर ले chirag paswan से, धोखा उन्होंने दिया chirag paswan को और अब उनको टिकट नहीं मिलेगा। और ऐसा ही स्थिति, यही गुणागणित वैशाली लोकसभा का भी होगा, वैशाली लोकसभा का भी यही गुणागणित होगा।
वैशाली लोकसभा जी।
आप पिछले दस दिन के अंदर में वीणा देवी तीन बार जाके मिली chirag paswan से, दस दिन कहा, सात दिन कहिए, पिछले सात दिनों में तीन बार जाकर वीणा देवी chirag paswan से मिल चुकी हैं, टिकट के लिए ही मिल रही हैं। और क्या कारण हो सकता है? वैशाली से सिटिंग एमपी है, लेकिन ये वही वीणा देवी हैं जिनके फ्लैट पर ललन सिंह और पशुपति कुमार पारस की बैठक होती है और चिराग की पार्टी को तोड़ा जाता है। और ये बात chirag paswan भूले नहीं है। इसलिए कितना भी वीणा देवी चली जाए, कितना भी रेफरेंस दे, कितना भी पैरवी करवा ले, chirag paswan वैसे किसी भी व्यक्ति को टिकट नहीं देंगे जो इनको धोखा दिया है। और चिराग के आप नेचर को समझ दिए, जिद्दी प्रवृत्ति के राजनेता है। अगर इन्होंने एक बार नीतीश कुमार के खिलाफ मोर्चा खोला 2020 में विधानसभा से, तो वो आज तक उस स्टैंड पे कायम है। अगर नरेंद्र मोदी को ये प्रशंसा करते रहे तो आज तक उस स्टैंड पे कायम है। तो chirag paswan कोई इतना हल्का नेता बिहार में नहीं रहे। भाई एनडीए का दूसरा सबसे बड़ा पार्टी कौन है एनडीए में? chirag paswan की पार्टी है। बीजेपी की सबसे बड़ी समर्थक पार्टी बिहार में कौन है? chirag paswan की पार्टी है। तो chirag paswan इस तरह का कोई भी हल्का डिसीजन नहीं लेंगे जिससे उनके वोटर्स के बीच या बीजेपी में ही एक बैड मैसेज जाए। तो वैसा कोई भी नेता, चाहे वो महबूब अली कैसर हो, वीणा देवी हो, चंदन सिंह हो नवादा के, कोई भी, उनको टिकट अब chirag paswan की पार्टी से मिलना असंभव है। अब ऐसा ही कोई अब हो सकता है खुद गृह मंत्री फोन कर दें तो वो बात अलग है, अब खुद अमित शाह फोन कर दिया, दिल्ली से कोई बड़ा कॉल आ जाए तो वो बात अलग हो जाता है, लेकिन फिर भी चिराग मानेंगे कि नहीं मानेंगे इस पर डाउट है। तो यही छह सीटों का गुणागणित है। Hajipur से chirag paswan, Jamui से संजय पासवान या फिर chirag paswan के जीजा अरुण भारती, Jahanabad से डॉक्टर अरुण कुमार, वैशाली से देखिए वैशाली से एक नाम चल रहा है, एक कोई है बिल्डर है, उनका नाम अभी हमको ध्यान नहीं आ रहा है, लेकिन अभी फाइनल नहीं है। chirag paswan वैसे ही व्यक्ति को टिकट देंगे जो जीत कर जाए। अब मान लीजिए छह सीट मिल रहा है, इसमें अगर पांच सीट भी chirag paswan जीत जाते हैं तो अपने एक इमेज लेकर दिल्ली पहुंचेंगे। अब छह सीट मिल रहा है, उसमें दो ही जीते, पूरा इमेज डाउन हो जाएगा। एक जो उनका चल रहा है कि बहुत बड़े नेता है, बहुत बड़ा फैन बेस है, बहुत बड़ा वोटर्स है इनके साथ, वो मिथ टूट जाएगा। तो इसलिए वैसे ही व्यक्ति को टिकट देंगे चिराग जो व्यक्ति जीत कर पहुंचे। तो यही है कुल गुणा गणित।
चलिए, तो छह सीटों पर chirag paswan की जो रणनीति तैयार हो रही है उस पर हमने चर्चाएं की हैं। फिलहाल इस चर्चा में इतना ही। देखते रहिए हमारे चैनल The Bihar Top. ऐसे ही तमाम चर्चाएं लगातार हम आपसे करते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।